Hello everyone, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे YouTube channel Prafull chemistry classes में, जहां हम लोग आज structure of atom class eleven का चैप्टर नंबर टू स्टार्ट कर रहे हैं। और इस चैप्टर को मैं आपको कंप्लीट ऑनलाइन पढ़ाऊंगा और एक एक तरीके से एक एक चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा। आपको आराम से वीडियो को लास्ट तक देखना है, बहुत मज़ा आने वाला है। ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, इससे आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। चाहे आप कोई बोर्ड का तैयारी कर रहे हो, जैसे झारखंड बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड और एनी स्टेट बोर्ड जो कह सकते हैं, या आप नीट या जेई के भी क्वेश्चंस बनाना चाहते हैं, आप सभी एग्जामिनेशन में structure of atom चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। दूसरी बात क्या है कि structure of atom चैप्टर का नाम सुन के जब आप इलेवन क्लास में आते हो और structure of atom का नाम सुनते हो तो आपको एक कॉन्फिडेंस आता है, क्योंकि ये चैप्टर आप अपने स्कूल में नाइन में क्लास में आप पढ़े हैं, इसलिए आपको ये चैप्टर सुन के, नाम सुन के लगता है कि चलिए ऐसे चैप्टर, ऐसा चैप्टर मैंने क्लास नाइन में पढ़ा है तो ये मेरे लिए थोड़ा फ्रेंडली टाइप लग जाता है। इसलिए बहुत मज़ा आने वाला है वीडियो में, लास्ट तक वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देखिएगा, ठीक है। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स को या जिनको भी जो, जो भी इससे एसोसिएटेड लोग हैं उनको आप सेंड कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। देखिए, structure of atom class eleven chapter number two है ना। चैप्टर जहां से स्टार्ट होता है, ये चैप्टर का स्टार्टिंग जो है सबसे पहले होता है एटम के डिस्कवरी से। इंट्रोडक्शन पार्ट में है। आपको नोट्स अगर आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके नोट्स बना सकते हैं, नहीं तो मैं, अगर आप मेरे ऑफलाइन सेंटर में पढ़ पढ़ते हैं तो वहाँ मैं ग्रुप में आपको नोट्स सेंड कर दूंगा। लेकिन अगर आप ऑफलाइन सेंटर में नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ ऑनलाइन लेक्चर्स देखते हैं, तो मैं आपको आ, मेरे स्क्रीन पे आपको मेरे नंबर विजिबल हो रहा होगा मेरा, उस नंबर पे आपको मैसेज करना है, मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। या हो सकता है कि मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी कोशिश करूंगा कि इसका नोट्स भी वहां पे अवेलेबल आपको करा दूं, ठीक है। चलिए, तो ये चैप्टर का जो इंट्रोडक्शन पार्ट है, स्टार्टिंग जो चैप्टर का होता है वो होता है एटम के डिस्कवरी से। आपको लग रहा होगा एटम का डिस्कवरी के बारे में तो आपने चैप्टर नंबर वन में भी पढ़ा है, क्लास इलेवन का chapter number one, some basic concept of chemistry, वहां पे भी आपको एटम के बारे में इनिशिएशन डाल्टन एटॉमिक थ्योरी में आपको मिला होगा, ठीक है। तो वहां तो आपको मिला ही था, लेकिन यहाँ पे चूंकि आप एटम पढ़ रहे हैं तो एटम का आपको इतिहास यानी कि हिस्ट्री जानने की जरूरत है। एटम क्या था, एटम के बारे में किसने सबसे पहले बताया था, है ना, तो इसके बारे में आपको जानना है। तो सबसे पहले आप देखिएगा जो एटम के इंट्रोडक्शन पार्ट में आप लोगों ने देख रहा है, अपने यहाँ का नोट्स में लिखा हुआ है कि एटम के बारे में जो बताया था जिस साइंटिस्ट ने सबसे पहले, वो थे आपके जॉन डाल्टन, है ना। जॉन डाल्टन ने अठारह सौ आठ ईस्वी में एटम के बारे में सबसे पहले बताया था।
Discoverer of atom John Dalton ही हैं, उन्होंने एटम के बारे में बताया था। अब क्या बताया था आप चैप्टर नंबर वन में इसके बारे में आप पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं फिर भी आपको इंपॉर्टेंट बात इसका बता देता हूं। उन्होंने कहा था कि कोई भी सब्सटेंस, कोई भी पदार्थ जो हमारे आसपास है, जो भी चीज़ है हमें हमारे आसपास है, वो सबसे छोटे पार्टिकल से मिलके बना है, सबसे छोटे कणों से मिलके बना है, है ना। उन छोटे कणों को ही हम लोग एटम बोलते हैं, परमाणु बोलते हैं। मतलब हमारे आसपास का कोई भी पदार्थ हो, जैसे ये आपका मार्कर हो गया, इसका भी जो सबसे छोटा पार्टिकल होगा, उस छोटे पार्टिकल को हम लोग क्या बोलेंगे, एटम बोलेंगे। एटम सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल है, इससे छोटा कुछ और नहीं हो सकता है, ऐसा कहना था जॉन डाल्टन का। लेकिन हाँ, अब हम लोग जानते हैं कि ऐसा नहीं है, एटम के अंदर भी छोटे पार्टिकल्स होते हैं। एटम के अंदर आपका न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में आपके पार्टिकल्स होते हैं। एटम के अंदर भी आपके तीन तरह के पार्टिकल्स होते हैं, जैसा कि आप लोगों ने कभी ना कभी पढ़ा होगा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। लेकिन उस समय ये नहीं कहा गया था, डाल्टन ने सिर्फ कहा था कि कोई भी सब्सटेंस का सबसे छोटा पार्टिकल को हम लोग क्या बोलते हैं, एटम बोलते हैं। ठीक है, तो ये है। अब एटम वर्ड जो है, डाल्टन ने एक वर्ड से लाया था, वो आपका एक ग्रीक वर्ड था, जिस वर्ड को हम लोग कहते हैं एटोमियो। एटोमियो नाम का वर्ड से एटम वर्ड को उन्होंने डिराइव किया था, है ना। ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब होता है इनडिविजिबल। क्या होता है? इनडिविजिबल। इनडिविजिबल का मतलब जिसको आप डिवाइड नहीं कर सकते हैं, जो अविभाज्य हो, जो सबसे छोटा हो, उसको फर्दर आप ना तोड़ पाए, इसी को एटम कहा जाता है। तो एटम वर्ड जो है ग्रीक वर्ड एटोमियो से बन के बना है, जिसका मतलब होता है इनडिविजिबल। कई बार एग्जाम में आता है एटम वर्ड कहां से आया है, तो ग्रीक वर्ड से आया है, एटोमियो से आया है, जिसका मतलब क्या होता है, इनडिविजिबल। ठीक है, चलिए इसके बाद डाल्टन ने अपने थ्योरी में बहुत सारी बातें बताई थी, लेकिन आपको सारी बातें चैप्टर नंबर वन में आप ऑलरेडी पढ़ेंगे, है ना। तो वहां मैं पूरे डाल्टन एटॉमिक थ्योरी के बारे में नहीं बता रहा, लेकिन मैं इसके बारे में जो मेन मुद्दा है जिससे ये चैप्टर आपका एसोसिएटेड है वो मैं बता रहा हूं। देखिए, डाल्टन ने सिर्फ एटॉमिक थ्योरी दिया था, तो उस एटॉमिक थ्योरी के आधार पर उन्होंने बहुत सारे लॉज जो आपका चैप्टर नंबर वन में मिलता है, law of conservation of mass, law of constant composition, law of multiple proportion, ये सब उन्होंने एक्सप्लेन किया था। अब आपको लग रहा होगा ये सब लॉ क्या है, ये सब लॉ आपको चैप्टर नंबर वन में ऑलरेडी मिलता है, तो आप लॉ पे मत जाइए, लेकिन ये सारे लॉज आपको चैप्टर नंबर वन में मिलेगा, एक्सप्लेन करेंगे वहां पे आप, है ना। ये सभी लॉ डाल्टन्स के एटॉमिक थ्योरी से ही एक्सप्लेन हो जाते हैं। ठीक है, तो चलिए डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी है ना, ये सभी चीजों को एक्सप्लेन कर देता है। डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी मैंने नहीं बताया, सिर्फ आपको मेन बात बताया। कोई भी सब्सटेंस का सबसे छोटा पार्टिकल को एटम कहते हैं, ऐसा डाल्टन ने कहा था। एटम इनडिविजिबल है, एटम को फर्दर नहीं तोड़ा जा सकता है, एटम सबसे छोटा पार्टिकल होता है, ऐसा कहा था डाल्टन ने। कब कहा था? अठारह सौ आठ में। और ये वर्ड कहां से आया है? एटम वर्ड एटोमियो, जिसका मतलब होता है इनडिविजिबल। चलिए अब आता है आपका एटम का डिस्कवरी तो हो गया।
एटम के बारे में तो बता दिया, लेकिन बाद में बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों ने अलग अलग रिसर्च किया कि क्या एटम के अंदर कुछ और नहीं हो सकता है क्या, क्या एटम ही सबसे छोटा पार्टिकल है क्या? तो नहीं, एटम के अंदर भी बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं जो आप आप जानते भी होंगे, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, है ना। तो एटम के अंदर जो पार्टिकल्स पाए जाते हैं उन्हें कहा जाता है सब एटॉमिक पार्टिकल। क्या बोला जाता है? सब एटॉमिक पार्टिकल, या फिर इन्हें फंडामेंटल पार्टिकल्स भी कहते हैं। कोई आपसे अगर पूछ दे बताइए सब एटॉमिक पार्टिकल्स क्या है, तो आप क्या बोलिएगा? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन। ये आपका सब एटॉमिक पार्टिकल होता है और इसे आप फंडामेंटल पार्टिकल भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका डिस्कवरी, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा डिस्कवरी इसका। लेकिन सब एटॉमिक पार्टिकल्स आपका क्या क्या है, तो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इन्हें फंडामेंटल पार्टिकल्स भी कहा जाता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ठीक। नेक्स्ट आपका है discovery of electron. इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी कैसे हुआ, है ना, ये सारा कुछ आपको अभी मैं इसमें बताऊंगा, ठीक है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी हुआ था जिस पार्टिकल का, याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन का सबसे पहले डिस्कवरी हुआ था, है ना। और डिस्कवरर थे इनके जे जे थॉम्सन। कौन थे? जे जे थॉम्सन। आपने जे जे थॉम्सन का नाम जरूर सुना होगा क्लास नाइन में, और जे जे थॉम्सन का एटॉमिक मॉडल भी पढ़ा था, पढ़ा होगा आपने। ये चीज यहां भी आपको मिलेगा। जे जे थॉम्सन ही इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरर हैं। और कब डिस्कवरी हुआ था? अठारह सौ सत्तानवे में हुआ था। और उन्होंने एटम का, इलेक्ट्रॉन का जो डिस्कवरी किया था वो एक एक्सपेरिमेंट के जरिए किया था जिसका नाम था cathode ray discharge tube experiment. Cathode ray discharge tube experiment के माध्यम से, है ना, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी किया था। वो क्या एक्सपेरिमेंट था, इसका पिक्टोरियल डायग्राम यानी कि जो पिक्चर है वो यहां पर बनाया गया है। इस कैथोड रे जो उन्होंने किया, एक्सपेरिमेंट किया था, इनके क्या क्या प्रॉपर्टीज हैं वो यहां लिखा हुआ है, और इस एक्सपेरिमेंट से क्या क्या उनको मिला, क्या कंक्लूड किए, वो सब बात यहां पे आपको लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए पहले एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं कि डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट क्या था। देखिए, इन्होंने दो मेटल दो मेटल का रॉड लिया, एक मेटल के रॉड को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से, एक मेटल के रॉड को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया। जो आपका नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है उसे आप कहते हैं कैथोड, और जो आपका पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्टेड है इसको बोलते हैं आप एनोड। आपको पता होगा कि बैटरी में जो छोटा वाला पार्ट होता है, छोटा, ऐसे आप अगर सेल बनाते हैं तो ये आपका नेगेटिव टर्मिनल होता है, ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल होता है। तो ये नेगेटिव है और जो बड़ा वाला है ये आपका क्या है, पॉजिटिव। नेगेटिव से इलेक्ट्रोड कनेक्टेड है उसे आप कैथोड बोलते हैं, पॉजिटिव से जो इलेक्ट्रोड कनेक्टेड है उसे आप एनोड बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद ये ट्यूब के अंदर बंद है, इस ट्यूब को कहा जाता है डिस्चार्ज ट्यूब। इसी ट्यूब को बोलते हैं हम लोग डिस्चार्ज ट्यूब। इस ट्यूब के अंदर अगर कोई गैस भरा हुआ है तो उस गैप गैस में बहुत कम प्रेशर यहां पर अप्लाई किया जाता है, है ना। वैक्यूम पंप की सहायता से बहुत कम प्रेशर यहां पे अप्लाई किया जाता है, प्रेशर बहुत ही कम होता है। प्रेशर कम होने का एक फायदा यह होता है कि कोई भी रे अगर यहां से निकलेगा तो वो सीधे लाइन में ही जाएगा, इधर उधर नहीं जाएगा। और जो बैटरी यहां यूज किया जाता है इसका वोल्टेज बहुत ही हाई था, है ना, बहुत हाई वोल्टेज था। एक ट्यूब के अंदर दो मेटल का रॉड लिया गया, एक को नेगेटिव टर्मिनल से, एक को पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट किया गया, और ये ट्यूब को डिस्चार्ज ट्यूब कहते हैं। इसके अंदर प्रेशर बहुत ही लो था, वैक्यूम पंप की सहायता से, और बैटरी का वोल्टेज बहुत ही ज्यादा था। अब आप एक चीज नोटिस कर रहे होंगे, एनोड में आप देख रहे होंगे पार्टीशन टाइप का किया हुआ है, ऐसे ऐसे किया हुआ है, है ना। ये इसे इसे कहा जाता है perforated perforated anode. Perforated anode का मतलब एनोड में छोटे छोटे पार्टीशन कर देना, इसे परफोरेटेड एनोड कहते हैं। इसके पीछे आप देख रहे होंगे कि यहाँ एक स्क्रीन, एक कोटिंग लिखा हुआ है, इसको बोलते हैं फ्लोरोसेंट फ्लोरोसेंट कोटिंग, मैं फ्लोरोसेंट स्क्रीन भी बोलते हैं। इस स्क्रीन का क्या काम है मैं आपको सब समझा दूंगा आराम से, पहले आप देखिएगा। एक स्क्रीन है और ये जिंक सल्फाइड का बना होता है, जिंक सल्फाइड का फ्लोरोसेंट स्क्रीन होता है, ठीक है। देखिए एक्सपेरिमेंट क्या था, आपने सेटअप तो देख लिया, एक्सपेरिमेंट उन्होंने क्या ऑब्जर्व किया जे जे थॉम्सन ने, वो देखिए। जैसे ही एक्सपेरिमेंट उन्होंने देखा किया था तो उन्होंने ऑब्जर्व किया कि कैथोड से एनोड की तरफ कुछ रे जो है पास कर रहा है, ठीक है। एनोड से किस ओर, कैथोड की तरफ कुछ रे पास कर रहा है, एनोड से कैथोड की तरफ, ठीक है। यहां से यहां आपका कुछ रे पास कर रहा था ऐसे, ठीक है। लेकिन ये रे, रे जो है इनविजिबल था, ये दिखाई नहीं दे रहा था। तो बोलिएगा सर आपको कैसे पता चला वो, या उनको कैसे पता चला होगा कि कोई रे पास कर रहा है? तो सुनिएगा, ये रे जो है यहां से पास करने के बाद ये जो आपको परफोरेटेड एनोड दिख रहा है, इसे पास करने के बाद इस स्क्रीन पर जाके टकराया। अब ये जो स्क्रीन है आपका फ्लोरोसेंट स्क्रीन, इसका काम क्या है सुनिएगा। जब इस पर कोई रे जाके टकराता है तो ये चमकने लगता है। फ्लोरोसेंट स्क्रीन का काम होता है जब इस पर कोई रे जाएगा तो ये चमकने लगेगा, इसलिए इसको फ्लोरोसेंट स्क्रीन भी या फ्लोरोसेंट कोटिंग भी कहा जाता है। तो एनोड से कैथोड की तरफ कुछ रे पास कर रहा था जो कि एनोड के परफोरेटेड से पास करके जी ये फ्लोरोसेंट स्क्रीन पे जाके टकराया, इस वजह से ये आपको विजिबल दिखाई दे रहा था या चमकने लग गया। तो इससे साइंटिस्ट को पता चला कि ये जो रे है ये कैथोड से एनोड की तरफ पास कर रहा है। किधर से किधर? कैथोड से एनोड की तरफ पास कर रहा है, क्योंकि ये इधर डायरेक्शन में पास करेगा तभी तो इधर स्क्रीन का ये जो फ्लोरोसेंट स्क्रीन है वो चमकेगा, ठीक है। तो ये इनका एक्सपेरिमेंट था। अभी इस एक्सपेरिमेंट से उन्होंने कैथोड रे के बारे में क्या क्या प्रॉपर्टीज बताया वो आप एक एक करके देखिए। क्या क्या प्रॉपर्टी बताया बताया था इन्होंने वो एक एक करके देखिए। पहला, कैथोड रे कहां से शुरू होता है? कैथोड से, और मूव कहां करता है? एनोड की तरफ। कैथोड से एनोड की तरफ कैथोड रे मूव करता है, पहला पॉइंट है ना। क्या it starts from cathode and move towards anode. ये कैथोड से शुरू होके मूव करता है किस ओर? एनोड की ओर। टुवर्ड्स मतलब की ओर, एनोड की ओर। दूसरी बात, it travels in straight line. ये कैसा मूव करता है? स्ट्रेट लाइन में, इधर उधर मूव नहीं करेगा, ये आपका स्ट्रेट लाइन में ही जाएगा। तीसरा point, it consist of negatively charge particle electrons. ये जे जे थॉम्सन ने कहा कि कैथोड रे में नेगेटिव चार्ज पार्टिकल होता है, और ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल को हम लोग क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन बोलते हैं, है ना। इसीलिए इलेक्ट्रॉन के डिस्कवर जे जे थॉम्सन को ही कहा जाता है कि कैथोड रे के अंदर नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, ठीक है। देखिए अब ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल क्यों होगा? क्योंकि ये आपका नेगेटिव टर्मिनल है और ये आपका पॉजिटिव टर्मिनल है, इसलिए कैथोड पर कैसा चार्ज है? माइनस, और एनोड पर कैसा चार्ज है? प्लस। अब आप देखिए, अगर रे इधर से इधर मूव कर रहा है तो अगर ये नेगेटिव चार्ज पार्टिकल होगा तब तो ये पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहा है, अगर ये नेगेटिव है तभी तो ये पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहा है।
अगर ये पॉजिटिव होता तब तो ये इधर मूव करता, इलेक्ट्रॉन इधर आ जाता, ठीक है। लेकिन रे जो है आपका नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहा है, इसका मतलब इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा और इसीलिए इलेक्ट्रॉन पे कैसा चार्ज माना जाता है, नेगेटिव चार्ज, ठीक है। चलिए, it is invisible, ये दिखाई नहीं दे रहा था, but it can be observed by fluorescent screen. ये दिखाई तो नहीं दे रहा था लेकिन फ्लोरोसेंट स्क्रीन के द्वारा इसे प्रेक्षित किया गया, देखा गया कि हाँ कोई रे है, क्योंकि ये इधर ब्लिंक कर रहा था, इधर चमकने लगा था, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखिएगा। जे जे थॉम्सन ने जब ये एक्सपेरिमेंट किया तो ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से उन्होंने डिस्कवरी किया, इस इलेक्ट्रॉन का चार्ज बाय मास रेशियो को उन्होंने कैलकुलेट किया। कौन सा रेशियो को? Charge by mass ratio. और चार्ज बाय मास रेशियो जो इलेक्ट्रॉन का होता है वो होता है one point seven into ten power eight coulomb per gram. ये होता है चार्ज बाय मास, मतलब इलेक्ट्रॉन का कुछ चार्ज होगा और उसका जो मास होगा वो कैलकुलेट किया इन्होंने one point seven into ten power eight coulomb per gram. कई बार एग्जाम में आता है charge by mass ratio electron का कितना होता है, तो one point seven into ten power eight coulomb per gram ये होता है आपका, ठीक है। चलिए, ये इन्होंने कैलकुलेट किया, किसने? जे जे थॉम्सन ने। अब जे जे थॉम्सन ने एक बात और कहा था, the nature of cathode ray does not depend on material of electrode and gas present in the cathode ray. बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए, ये जो इलेक्ट्रॉन यहां से यहां से निकला, उन्होंने क्या किया, इस रॉड को, जो कैथोड रे वाला रॉड है, इसको चेंज करके दूसरे मेटल का रॉड लिया। जैसे पहले मान लिया कोई कॉपर का रॉड ले या फिर आप आयरन का रॉड लें, चाहे आप कोई दूसरा मेटल का रॉड लें, अंदर में जो गैस भरा है, मान लिया हाइड्रोजन लिया आपने, फिर दूसरा गैस को भर लिया, मान लिया हीलियम लिया आपने या ऑक्सीजन आपने लिया। उन्होंने क्या किया, अलग अलग इलेक्ट्रोड या अलग अलग गैस को इसके अंदर फिल किया। लेकिन उन्होंने एक चीज नोटिस किया कि कोई भी रॉड, कोई भी मेटल का रॉड या कोई भी गैस अंदर में लेने के बावजूद भी ये जो आपका charge by mass, charge by sorry charge by यहां मास होगा, चार्ज बाय मास रेशियो था वो यही था, कांस्टेंट था आपका one point seven into ten power eight. चाहे वो कोई भी रॉड, चाहे वो कोई भी गैस रखा, फिर भी यही वैल्यू आ रहा था, है ना। तो इसका मतलब उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला कि हर एक सब्सटेंस में जो इलेक्ट्रॉन पाया जाता है, है ना, सबका नेचर एक जैसा होता है। ये नहीं कि इसका इलेक्ट्रॉन अलग है, इस मेटल का इलेक्ट्रॉन अलग, इस मेटल का इलेक्ट्रॉन अलग, क्योंकि सबका charge by mass ratio same आ रहा था। इसका मतलब हर एक सब्सटेंस का इलेक्ट्रॉन का नेचर एक जैसा होता है, ठीक है। चलिए, ये भी हो गया। अब यहां तक तो ठीक है, है ना। इन्होंने क्या निकाला था, चार्ज बाय मास रेशियो। देखिए, एक और साइंटिस्ट थे जिनका नाम था मिलिकन। क्या नाम था? मिलिकन। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, ये एक्सपेरिमेंट आपको फिजिक्स में मिलता है, मिलिकन्स ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट। इन्होंने इस एक्सपेरिमेंट के आधार पर इलेक्ट्रॉन का चार्ज को कैलकुलेट किया था। क्या कैलकुलेट किया था? चार्ज। ये बहुत रेयर ही लोग जानते हैं और बहुत लोग गलती करते हैं। इलेक्ट्रॉन का चार्ज अलग साइंटिस्ट ने कैलकुलेट किया था और चार्ज बाय मास अलग साइंटिस्ट ने कैलकुलेट किया था। चार्ज बाय मास कैलकुलेट किया था थॉमसन ने, जबकि चार्ज कैलकुलेट किया था मिलिकन ने। और इलेक्ट्रॉन का जो चार्ज होता है वो होता है आपका minus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. ये है आपका चार्ज, और निकालने वाले साइंटिस्ट कौन थे? मिलिकन। ये है आपका चार्ज। चार्ज बाय मास किसने कैलकुलेट किया था? थॉमसन ने। चार्ज किसने कैलकुलेट किया था? मिलिकन ने, है ना। और वो वैल्यू कितना था? Minus one point six into ten power minus nineteen coulomb. आपको जरूर से जरूर याद रखना है इसको। अब एक बात बताइए, अगर चार्ज कैलकुलेट हो गया तो इलेक्ट्रॉन का मास भी कैलकुलेट हो जाएगा ना, क्योंकि ये चार्ज है आपका। अगर आप यहां पुट कर दीजिएगा चार्ज को, तो यहां पर चार्ज का वैल्यू अगर पुट हो जाए तो आप क्या यहां से मास निकाल सकते हैं इलेक्ट्रॉन का? हाँ, तो इलेक्ट्रॉन का मास भी कैलकुलेट कर लिया गया बाद में, क्योंकि चार्ज बाई मास कैलकुलेट किया था थॉमसन ने, चार्ज कैलकुलेट किया मिलिकन ने। तो चार्ज का वैल्यू को अगर यहां पुट कीजिएगा तो मास भी निकल जाएगा, और इलेक्ट्रॉन का मास आया nine point one into ten power minus thirty one K G, है ना। ये इलेक्ट्रॉन का मास था, इलेक्ट्रॉन का मास इतना होता है, है ना। तो इस पूरे एक्सपेरिमेंट से आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या क्या है? पहला बात, इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरर कौन है? जे जे थॉमसन। इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरर कौन है? जे जे थॉमसन। इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरर जे जे थॉमसन किस एक्सपेरिमेंट से इन्होंने इलेक्ट्रॉन का एक्सपेरिमेंट किया था? तो उसका नाम था cathode ray discharge tube experiment. दूसरा बात, तीसरा बात तीसरा बात, कैथोड रे का प्रॉपर्टीज जब पर क्वेश्चन कैसे आ सकता है? कैथोड रे किधर से किधर मूव करता है? तो कैथोड से एनोड की तरफ। किधर से? कैथोड से एनोड की तरफ। क्या कैथोड रे विजिबल होता है? नहीं। इसके लिए जिंक सल्फाइड यानी कि फ्लोरोसेंट स्क्रीन यूज किया जाता है, जिसपे रे पड़ता है तो वो चमकने लगता है इलेक्ट्रॉन का। और एक बात, उसके बाद कैथोड रे पर कैसा चार्ज होता है? तो नेगेटिव चार्ज होता है, और उसी नेगेटिव चार्ज पार्टिकल को हम लोग क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। ठीक है, यहां तक हो गया। इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल है, ये भी आपको पता चल गया। उसके बाद इलेक्ट्रॉन का चार्ज बाय मास रेशियो कितना होता है? तो होता है one point seven into ten power eight coulomb per gram. ठीक है, अब एक बात और, क्या इलेक्ट्रॉन का चार्ज को भी जे जे थॉमसन ने कैलकुलेट किया था? नहीं, वो कैलकुलेट किया था मिलिकन ने एक एक्सपेरिमेंट से जिसका नाम था ऑयल ड्रॉप एक्सपेरिमेंट, और जो वैल्यू था minus one point six into ten power minus nineteen. अगर ये वैल्यू को आप यहां से पुट कीजिएगा तो इलेक्ट्रॉन का आपको मास भी पता चल जाएगा, और वो था nine point one into ten power minus thirty one K G. Clear? तो ये एक्सपेरिमेंट आपका discovery of electron से रिलेटेड था। ठीक है, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं हम लोग नए चीज की तरफ। अब आते हैं हम लोग प्रोटॉन की डिस्कवरी के बारे में, और प्रोटॉन का डिस्कवरी भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। सिमिलरली आपको इलेक्ट्रॉन की तरह ही है। देखिए ध्यान से सुनिएगा, जब इलेक्ट्रॉन का डिस्कवरी हो गया तो सभी साइंटिस्ट को यह पता चल गया कि कोई भी एटम के अंदर एक पार्टिकल होता है, इसको हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉन, और उस पर कैसा चार्ज होता है? नेगेटिव। अगर अगर कोई इस एटम पर सिर्फ इलेक्ट्रॉन होता तो उस एटम पर हमेशा नेगेटिव चार्ज होता, क्योंकि उसके अंदर सिर्फ इलेक्ट्रॉन है। लेकिन बाद में साइंटिस्ट लोगों ने देखा नहीं, एटम तो न्यूट्रल है। अगर एटम न्यूट्रल है और उसके पास इलेक्ट्रॉन है तो जरूर उसके पास एक पॉजिटिव चार्ज भी होगा, क्योंकि अगर आपके पास दस नेगेटिव है और आप फिर भी बोल रहे हैं कि हम न्यूट्रल हैं, इसका मतलब आपके पास दस पॉजिटिव भी होगा, तभी तो आप न्यूट्रल हैं, उदासीन है, आपके ऊपर कोई चार्ज नहीं है, है ना। तो अलग अलग साइंटिस्ट लोगों ने सोचा रातों रात कि अब क्या करें, सिर्फ एटम पर नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन ही होता है क्या, क्या पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन पे नहीं होता है क्या? बिल्कुल होता है। तो इसी क्रम में एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था गोल्डस्टीन। क्या नाम था? गोल्डस्टीन। उन्होंने ये जानने का प्रयास किया कि क्या एटम के अंदर सिर्फ नेगेटिव चार्ज होता है या पॉजिटिव चार्ज भी होता है, है ना। तो उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट, एक एक्सपेरिमेंट जो उन्होंने किया था जे जे थॉम्सन ने, उसी को मॉडिफाई किया। मॉडिफाई का मतलब उसी को फिर से एक एक्सपेरिमेंट कर देना, उसी को बोलते हैं मॉडिफिकेशन। उसमें कुछ चेंजेस लाया उन्होंने और उन्होंने ये साबित किया कि एटम के अंदर सिर्फ नेगेटिव चार्ज पार्टिकल नहीं, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल भी होता है, है ना, जिसको लेटर ऑन रदरफोर्ड नाम के एक साइंटिस्ट ने यह साबित किया कि उस पार्टिकल को प्रोटॉन कहते हैं। देखिए एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल मैं आपको या सवाल पूछ रहा हूं और इसका जवाब भी दूंगा। कई लोगों को यह कंफ्यूजन होता है कि प्रोटॉन के डिस्कवरर कौन है, है ना। कई बुक्स में आप देखेंगे प्रोटॉन के डिस्कवरर गोल्डस्टीन को कहा जाता है, कई बुक्स में आप देखेंगे कि प्रोटॉन के डिस्कवरर रदरफोर्ड को कहा जाता है, लेकिन रियल मायने में देखा जाए तो प्रोटॉन के डिस्कवरर रदरफोर्ड है, ना कि गोल्डस्टीन। गोल्डस्टीन ने सिर्फ यह बात साबित किया था कि एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन के साथ साथ एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल भी प्रेजेंट होता है, लेकिन वो पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल को क्या कहते हैं, इसका लोकेशन क्या है, ये सब रदरफोर्ड ने एक्सप्लेन किया था। इसलिए रदरफोर्ड को ज्यादा श्रेय दिया जाता है। हाँ, गोल्डस्टीन नहीं होते तो रदरफोर्ड भी एक्सपेरिमेंट, रदरफोर्ड भी नहीं बता पाते कि एटम के अंदर जो पार्टिकल प्रोटॉन होता है उसके बारे में, है ना। लेकिन श्रेय दिया जाता है प्रोटॉन का डिस्कवरर को, रदरफोर्ड को। तो चलिए हम लोग देखते हैं यहाँ पे discovery of proton and canal ray. Canal ray भी कहा जाता है, आगे बताएंगे कैनाल रे किसे कहा जाता है। देखिए, protons were discovered with the help of modified cathode ray uh, cathode ray discharge tube experiment which was carried by Goldstein. Proton का डिस्कवरी एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा की गई थी। यहां यह नहीं लिखा है कि प्रोटॉन का डिस्कवरी गोल्डस्टीन ने किया। प्रोटॉन की डिस्कवरी एक एक्सपेरिमेंट के द्वारा की गई थी जिसका नाम है, देखिए यहां पे क्या लिखा हुआ है, modified cathode ray discharge tube experiment. मतलब वही एक्सपेरिमेंट जो आपने पांच मिनट पहले देखा था, लेकिन यहां पर क्या लिखा हुआ है, मॉडिफाइड। किसने किया था? गोल्डस्टीन ने। कब किया था? अठारह सौ छियासी में किया था। ये फिगर आपको, ये एक्सपेरिमेंट का फिगर है जो आपने अभी देखा, उसी को मॉडिफाई किया गया। आप देख रहे होंगे एक्सपेरिमेंट में, पहले एक्सपेरिमेंट देख लेते हैं फिर कंक्लूजन देख लेते हैं। देखिएगा एक्सपेरिमेंट में सब चीज पलट गया। इसके पहले एनोड पे परफोरेटेड था, एनोड पे छेद था। अब क्या है देखिए, कैथोड पे परफोरेटेड कैथोड आ गया। कैथोड में आपको छिद्र नजर आ रहा है, है ना। जिंक सल्फाइड का स्क्रीन जो इस तरफ था वो इस तरफ आ गया, ये इधर आ गया, ठीक है। अब बाकी सब वही सेटअप है। देखिए यहां वही लिखा हुआ है air at very low pressure, मैंने कहा था, है ना। वैक्यूम पंप की सहायता से बहुत ही कम प्रेशर जनरेट किया गया, है ना। उसके बाद आपको दिख भी रहा होगा, देखिए वैक्यूम पंप, ठीक है। और ये हाई वोल्टेज लिया गया है, यानी कि बैटरी का वोल्टेज बहुत ही ज्यादा है। नेगेटिव से कनेक्टेड होने के कारण इसे क्या कहा जाता है, कैथोड, और पॉजिटिव से कनेक्टेड होने के कारण इसे क्या कहा जाता है, एनोड। लेकिन देखिएगा एनोड में कोई छेद नहीं है, लेकिन कैथोड में छेद है, ठीक है। अब देखिएगा क्या हुआ, जब ये एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया, जस्ट पलट दिया उस एक्सपेरिमेंट को, तो उन्होंने देखा कि इस डिस्चार्ज ट्यूब के अंदर एक रे पास कर रहा है उल्टे डायरेक्शन में, जिधर आपका कैथोड पास कर रहा था उसका अपोजिट कैथोड आपका इधर मूव कर रहा था, कैथोड रे ये आपका इधर मूव कर रहा है उल्टे डायरेक्शन में, है ना। ये इधर देखिए आप मूव कर रहा करता हुआ देख रहे होंगे, इधर मूव किया, है ना। और वो इस छेद से होते हुए, परफोरेटेड से होते हुए आपको ये स्क्रीन पर जो फ्लोरोसेंट स्क्रीन था, ये आपका फिर से वही है, फ्लोरो फ्लोरोसेंट स्क्रीन आपने देखा था, जो जिंक सल्फाइड का जो स्क्रीन था, इस पे भी कोई रे जाके जाता है तो ये चमकने लगता है। तो ये रे आपका इधर से इधर मूव कर रहा था और ये ग्लो करने लगा, किस कलर का? रेड। आपको रेड यहां दिखाया भी गया, लाल रंग का ग्लो करना शुरू कर दिया है ना। तो गोल्डस्टीन ने ये जरूर सोचा कि चूंकि ये रे उल्टे डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, यानी कि पॉजिटिव टू नेगेटिव है ना, ये उल्टे डायरेक्शन में ग्लो कर रहा है, मतलब नेगेटिव की ओर मूव कर रहा है। तो एक बात बताइए, नेगेटिव की ओर कौन मूव करेगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? पॉजिटिव। नेगेटिव के पास कौन जाएगा, पॉजिटिव की नेगेटिव? पॉजिटिव। तो इसका मतलब इस रे पर कैसा चार्ज है? प्लस चार्ज है ना। और इसी रे को दो नाम से जाना जाता है, इसे कहा जाता है एनोड रे, क्योंकि एनोड से निकला था इसलिए एनोड रे, इसके पहले वाला कैथोड से निकला था इसलिए कैथोड रे, इसे क्या कहा जाएगा? एनोड रे। और इसे ही कहा जाता है कैनाल रे। क्या बोलते हैं? Canal ray. Canal इसलिए यूज होता है, कैनाल का मतलब जब कोई चीज एकदम सीधी रेखा में जाएगा और किसी चीज को क्रॉस करके पहुंच जाता है कहीं और, तो इसे कैनाल कहा जाता है, ठीक है, कैनाल रे भी कहते हैं इसे, ठीक है। अब सुनिएगा इसका क्या क्या प्रॉपर्टीज था वो सुनिए। जस्ट एनोड कैथोड रे की तरह ही है। It starts from anode and move towards cathode. Just उल्टा, वहां कैथोड से एनोड था कैथोड रे में, यहां एनोड से कैथोड में है। It travels in straight line, वही पॉइंट, ये भी किस किस रेखा में जाता है? सीधे रेखा में। It is positively charge radiation, ये कैसा रेडिएशन है? पॉजिटिवली चार्ज रेडिएशन है। Charge to mass ratio of particle depend on gas, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात लिखा हुआ है। देखिए यहां पे शुरुआत में अंदर में जो गैस भरा गया था वो था आपका हाइड्रोजन। कौन सा गैस? हाइड्रोजन। उसका जो चार्ज बाय मास रेशियो था वो कुछ और था, अगर आप दूसरा गैस भरिएगा उसका चार्ज बाय मास रेशियो कुछ और था। जबकि आप कैथोड रे में क्या देख रहे थे, वहां आप कोई भी गैस अंदर में भरिए, कोई भी रॉड लीजिए, चार्ज बाय मास रेशियो सब जगह सेम था। लेकिन यहां चार्ज बाय मास रेशियो हर गैस के लिए सेम नहीं होता है, डिपेंड करता है गैस पे। इन दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस है कैथोड रे और एनोड रे में, ठीक है। ये डिपेंड करता है गैस पर, नेचर ऑफ गैस, कौन सा गैस आप अंदर में यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो चार्ज बाय मास रेशियो को हम ई बाई एम रेशियो भी कहते हैं हम लोग। चार्ज बाई मास को आप ई बाई एम रेशियो भी कहेंगे। ये हाइड्रोजन के लिए कितना था, तो nine point eight five into ten power four coulomb per gram. वो आपका था वन पॉइंट सेवन, ये आपका नाइन पॉइंट एट फाइव, ठीक है, कूलम पर ग्राम, दस का पावर चार कूलम पर ग्राम। ये किसका था? हाइड्रोजन का, ठीक है। हाइड्रोजन गैस अगर भरेंगे तो, कोई और गैस भरेंगे तो कुछ और चार्ज बाय मास रेशियो आएगा। यही डिफरेंस है कैथोड रे और एनोड रे में, ठीक है। चलिए यहां तक एक्सपेरिमेंट कर, कर दिया था किसने, यहां तक एक्सपेरिमेंट किया था आपका गोल्डस्टीन ने। गोल्डस्टीन का एक्सपेरिमेंट यहीं तक रुक गया था। अब देखते हैं इसके बाद गोल्डस्टीन ने जब एक्सपेरिमेंट किया, इसके बाद उन्होंने साथ साथ आपको क्या बताया। तो देखिएगा यहां पे, यहां तक एक बात जान लीजिए कि गोल्डस्टीन ने यह तो बता दिया कि एनोड रे पर पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन प्रोटॉन के डिस्कवरी का श्रेय उन्हें नहीं जाता है, क्योंकि उन्होंने ये नहीं बताया कि हर एक सब्सटेंस के अंदर प्रोटॉन प्रेजेंट होता है जैसे आपका इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट था, ठीक है। इन्होंने ये जरूर बता दिया कि एनोड रे या कैनाल रे पर पॉजिटिव चार्ज होता है, लेकिन हर एक सब्सटेंस में प्रोटॉन प्रेजेंट होता है, ये जानने वाला, ये बताने वाला श्रेय आपका रदरफोर्ड को जाता है। देखिए है ना, later on Rutherford suggested that, बाद में रदरफोर्ड ने सजेस्ट किया that every element consist of positively charge particle, प्रत्येक तत्वों में पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल प्रेजेंट होता है जिसे क्या कहा जाता है, प्रोटॉन्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है, प्रोटॉन। हर एक पदार्थ में या हर एक तत्व में पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल भी पाया जाता है, इसे क्या कहा जाता है, प्रोटॉन। ये किसने कहा था, रदरफोर्ड। गोल्डस्टीन ने नहीं कहा था, गोल्डस्टीन ने सिर्फ रे का खोज किया था। Charge on proton is same as the electron which is plus one point six into ten power minus nineteen. तो होना ही था, इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होता है आपका प्रोटॉन का चार्ज, बस वहां नेगेटिव था और यहां पर क्या है, पॉजिटिव। क्योंकि आप जान रहे हैं कि कोई भी कोई भी सब्सटेंस अगर न्यूट्रल है तो इसके पास नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन है तो पॉजिटिव चार्ज प्रोटॉन भी होगा, और दोनों बराबर चार्ज का होगा तब ना दोनों एक दूसरे को कैंसिल करेगा, इसलिए इलेक्ट्रॉन के चार्ज के बराबर होता है, ठीक है। अब देखिए चार्ज बाई मास रेशियो भी पता चल गया, चार्ज भी पता चल गया, तो अगेन क्या यहां से मास पता चलेगा क्या? बिल्कुल। और मास जो पता किया गया है ना, वो आपका मास ऑफ इलेक्ट्रॉन जो था वो है one point six seven two into ten power minus twenty seven kilogram. One point six seven two into ten power minus twenty seven kilogram ये आपके प्रोटॉन का मास था, है ना, जबकि इलेक्ट्रॉन का मास था nine point one into ten power minus thirty one K G, यहाँ है one point six seven two into ten power minus twenty one K G. इसका मतलब प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन से ज्यादा भारी है, क्योंकि ये माइनस सत्ताईस है, वो आपका माइनस इकतीस था, माइनस इकतीस तो छोटा हो गया ना, माइनस सत्ताईस बड़ा हो गया। तो ये था आपका प्रोटॉन से डिस्कवरी से रिलेटेड कुछ बात जो आप लोगों ने देखा होगा अभी, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं प्रोटॉन के बाद, अब अगला पार्टिकल जिसका खोज हुआ इसका नाम था न्यूट्रॉन्स, है ना। और न्यूट्रॉन के बाद मैं आपको यहाँ पे समराइज वे में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन के बारे में जो जो इंपॉर्टेंट बात आपको जानना चाहिए वो मैं लिख दूंगा। देखिए न्यूट्रॉन का खोज बाद में हुआ था, बहुत बाद में हुआ था, पहले इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन का खोज हो गया, बाद में न्यूट्रॉन का खोज हुआ, और न्यूट्रॉन का खोज रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल के ही बाद, है ना, उसके बाद हुआ था। क्या हुआ था समझिएगा। देखिए एक बात बताइए, एक एटम के अंदर क्या क्या प्रेजेंट होता है? न्यूक्लियस, है ना, ये आप लोग जनरली जानते होंगे। और इसके अंदर पाया जाता है कौन सा पार्टिकल? प्रोटॉन। और बाहर में कौन सा पार्टिकल होता है? इलेक्ट्रॉन। यहां तक डिस्कवरी जब हो गया तब कुछ साइंटिस्ट को लगा कि इस एटम के न्यूक्लियस के अंदर भी सिर्फ एक पार्टिकल नहीं हो सकता है प्रोटॉन, कोई और भी पार्टिकल प्रेजेंट होगा, क्योंकि इसका मास प्रोटॉन के मास से ज्यादा आ रहा था। मतलब जो पूरे एटम का जो मास आता है, है ना, ये न्यूक्लियस के कारण ही होता है। इसका मास ज्यादा आ रहा था, प्रोटॉन का मास कम आ रहा था। इसका मतलब इसके न्यूक्लियस में एक और पार्टिकल भी प्रेजेंट होगा। ये अलग अलग साइंटिस्ट लोग सोचने लगे, है ना। हाँ, उसका कोई चार्ज नहीं होगा, क्योंकि चार्ज तो आपका प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की वजह से ही होता है और दोनों पर बराबर चार्ज होता है, इसलिए एटम न्यूट्रल होता है। इस न्यूक्लियस के अंदर भी कोई ना कोई पार्टिकल होगा, ऐसा बहुत साइंटिस्ट लोगों ने सोचा।
और सोचने के बाद जिस साइंटिस्ट ने एक्सपेरिमेंट करके इसे वेरीफाई किया उसका नाम था जेम्स चैडविक। क्या नाम था? जेम्स चैडविक। और उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट कैसे किया देखिएगा, नाइनटीन थर्टी टू में उन्होंने क्या किया, नाइनटीन थर्टी टू फिजिसिस्ट थे, इन्होंने कंडक्ट किया एक्सपेरिमेंट। और कैसे क्या एक्सपेरिमेंट किया, बेरिलियम नाम के एलिमेंट पर, बेरिलियम आप लोग सुने होंगे, अल्फा पार्टिकल का है ना, अल्फा पार्टिकल जो है इस पे मतलब इस पर अल्फा पार्टिकल से इसको प्रहार किया था बेरिलियम पर, और तब जाकर के आपका एक पार्टिकल जनरेट हुआ एन जीरो वन, है ना। यही एन जीरो वन को हम लोग बोलते हैं न्यूट्रॉन। क्या बोलते हैं? न्यूट्रॉन। कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि न्यूट्रॉन का डिस्कवरी जब हुआ था तो किस एलिमेंट पर अल्फा पार्टिकल का बम्बार्डिंग किया था, तो उसका नाम है बेरिलियम, है ना। खैर आपको उतना जरूरत नहीं है, आप सिर्फ ये जान लीजिए न्यूट्रॉन के डिस्कवर आपके जेम्स चैडविक हैं, ठीक है। नाइनटीन थर्टी टू में किया था, बेरिलियम नाम के एलिमेंट पर अल्फा पार्टिकल का प्रहार करके एक पार्टिकल को जनरेट किया था जिसका नाम था न्यूट्रॉन, ठीक है। अब इसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, ये क्या होता है? चार्जलेस, इस पर कोई चार्ज नहीं होता है, है ना। And it is mass is nearly same as proton, और इसका मास लगभग किसके बराबर होता है? प्रोटॉन। अभी प्रोटॉन का मास आपने देखा था one point six seven two into ten power minus twenty seven K G, देखा था आपने। इसका मास लगभग उतना ही होता है जितना प्रोटॉन का होता है, लगभग मैंने कहा रहा, थोड़ा सा ज्यादा होता है इसका मास, वो आप लोग अभी देख लेंगे, ठीक है। चलिए, ये टेबल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। देखिए आपको तीनों तरह के पार्टिकल जो आप लोगों ने पढ़ा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इसके बारे में क्या क्या जानकारी आपको पता होना चाहिए। इलेक्ट्रॉन का सिंबल, प्रोटॉन का सिंबल और न्यूट्रॉन का सिंबल। इलेक्ट्रॉन को ई से, प्रोटॉन को पी से, न्यूट्रॉन को एन से रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है, minus one point six zero two two, उतना लेने का जरूरत नहीं, आप सिर्फ one point six into ten power minus nineteen coulomb भी याद रख सकते हैं। प्रोटॉन का चार्ज इतना ही होगा बस, किस सिंबल के साथ? प्लस। न्यूट्रॉन का कोई चार्ज नहीं होता, इसलिए क्या लिखा हुआ है? Zero. Relative charge, relative charge का मतलब अगर आपको तुलना करना पड़े एक दूसरे को तो आप क्या लीजिएगा, तो इलेक्ट्रॉन को हमेशा आप लिखिएगा माइनस वन, प्रोटॉन को हमेशा क्या लिखिएगा, प्रोटॉन का प्लस वन, और न्यूट्रॉन का कोई चार्ज आप नहीं लिखिएगा, इसे कहा जाता है रिलेटिव चार्ज। अब आप देखिए मास तीनों का, इलेक्ट्रॉन का मास आपका है nine point one into ten power minus thirty one, ऊपर क्या लिखा हुआ है केजी में, है ना। प्रोटॉन का मास होता है one point six seven two into ten power minus twenty seven kilogram. अब देखिएगा न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का मास अपने में अभी कहा था मैंने कि न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के लगभग बराबर होता है, लेकिन थोड़ा ज्यादा होता है। One point six seven two की जगह यहां लिखा हुआ है फोर नाइन, आप इसे फाइव ले सकते हैं। तो आप देखिए न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन से थोड़ा ज्यादा होता है, one point six seven two है, यहां पे one point six seven five, थोड़ा सा ज्यादा है न्यूट्रॉन का मास, है ना। तो देख लिया आपने। अब आता है आपका मास you, you मतलब यूनिफाइड मास, इसका कितना लेते हैं, तो इलेक्ट्रॉन का हमेशा मास लेते हैं जीरो, प्रोटॉन का मास हम लोग यूनिफाइड मास होता है one point zero zero seven और न्यूट्रॉन का होता है one point zero zero eight six, ठीक है। आप इसे नहीं भी याद रखेंगे, ये आपको जरूरत बहुत ज्यादा नहीं पड़ता है, ठीक है।
अब देखिए अप्रोक्सीमेट मास लीजिएगा, अगर आपका अप्रोक्सीमेट मास कहने का मतलब zero point zero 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 है तो लगभग आप इससे कितना मानेंगे zero. One point zero zero seven है तो इसको लगभग कितना मानिएगा one. One point zero zero eight है तो इसको इतना मानिएगा वन। इसका मास को आप जीरो वन वन मानिएगा, है ना। चार्ज को आप क्या मानिएगा minus one plus one zero, ठीक है। तो देखिए इस पूरे टेबल में आपको इसका वैल्यू और इसका वैल्यू को बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है, ठीक है। अब देखिएगा कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है जिससे एग्जाम में कभी कभी डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है। देखिए सबसे पहले mass of proton is अठारह सौ छत्तीस time more than mass of electron. कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि प्रोटॉन का मास इलेक्ट्रॉन से ज्यादा तो है। आप देखिए प्रोटॉन का मास ये है आपका और प्रोटॉन का मास ये है आपका और इलेक्ट्रॉन का मास ये है आपका, तो ये माइनस सत्ताईस है या माइनस इकतीस है, ऑब्वियसली ज्यादा है। कितना ज्यादा है कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में, तो कितना होता है अठारह सौ छत्तीस, one eight three six time. कई किसी किसी बुक में अठारह सौ सैंतीस भी लिखा रहता है, लगभग आप वही मानिएगा। प्रोटॉन का मास इलेक्ट्रॉन के मास से अठारह सौ छत्तीस टाइम्स ज्यादा होता है, ठीक है। दूसरी बात, mass of neutron is nearly equal to mass of proton. ये तो आपको मैंने कहा दोनों का मास लगभग सेम होता है, लेकिन फिर भी अगर आप पॉइंट में जाइएगा तो प्रोटॉन से भी ज्यादा मास किसका होता है, न्यूट्रॉन का, ठीक है। उसके बाद relative masses, relative mass of neutron is one u. देखिए न्यूट्रॉन का मास को आप कितना लेंगे वन you, proton का मास को भी आप कितना लेंगे वन you. तो न्यूट्रॉन का मास इलेक्ट्रॉन का मास इन दोनों से बहुत कम होता है, तो आप इसे कितना लेंगे जीरो, लेकिन एग्जैक्ट जीरो नहीं होता है, आप इसको लिखिएगा वन बाई अठारह सौ चालीस। क्या लिखेगा वन बाई, क्योंकि अगर आपका प्रोटॉन वन है, न्यूट्रॉन भी वन है, तो इलेक्ट्रॉन आपका होगा एक बटे अठारह सौ चालीस। इसको आप डिवाइड कीजिएगा तो zero point zero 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 something आएगा, इसलिए यहां पर इसको क्या लिखा जाता है जीरो। एक बटे अठारह सौ चालीस को आप लगभग जीरो कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कभी कभी एग्जाम में डायरेक्ट आ जाते हैं क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन आप ये वाला पॉइंट को जरूर याद रखिएगा कि प्रोटॉन का मास इलेक्ट्रॉन से अठारह सौ छत्तीस टाइम्स ज्यादा है और न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन के लगभग बराबर है। डेसिमल में जाइएगा तो न्यूट्रॉन का मास प्रोटॉन से ज्यादा होगा, ठीक है। चलिए यहां तक हो गया, यहां तक हो गया। अब आते हैं हम लोग एटॉमिक मॉडल्स में, ठीक है। बस आपको एटॉमिक मॉडल बताना है, थॉमसन मॉडल और रदरफोर्ड मॉडल, बस वीडियो एंड हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब यहां तक तो पार्टिकल का खोज हो गया, लेकिन अब एटम का जो मॉडल था अभी तक कोई किसी ने नहीं दिया था। याद रखिएगा डाल्टन ने एटॉमिक थ्योरी दिया था, मॉडल नहीं दिया था। अब हम लोग जानते हैं एटॉमिक मॉडल, है ना। पहला एटॉमिक मॉडल, पहला बार किसी साइंटिस्ट ने एटम का मॉडल दिया कि एटम कैसा दिखता होगा, तो वो थे हमारे जे जे थॉम्सन। कौन थे? जे जे थॉम्सन ने अठारह सौ अट्ठानवे में, है ना, एटम का सबसे पहला मॉडल दिया था और वो मॉडल आपका यहां दिख रहा होगा, ठीक है। एक और फिगर भी है, मैं इस फिगर के बारे में आपको बाद में बताऊंगा। ये मॉडल है, आप देखिए एटम स्फेरिकल होता है। कैसा होता है? स्फेरिकल, है ना। और इस पर सब जगह पॉजिटिव चार्ज होता है। कैसा चार्ज होता है? Positive charge. और इस पर इलेक्ट्रॉन चारों तरफ फैला हुआ होता है, ऐसे आप दिख रहा होगा आपको, यहां पर इलेक्ट्रॉन है और इस पर कैसा चार्ज है? पॉजिटिव। पॉजिटिव चार्ज का गोला होता है एटम। एटम पूरा पॉजिटिव चार्ज का गोला है और उसके पास इलेक्ट्रॉन छींटा जाता है, इलेक्ट्रॉन हल्का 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 चारों तरफ फैला होता है। इसका एटॉमिक मॉडल को आप तरबूज से, वाटरमेलन मॉडल भी कहा जाता है, तरबूज से आप इसे कंपेयर कर सकते हैं। तरबूज में जो रेड वाला पोर्शन है, है ना, वो समझ लीजिए पॉजिटिव चार्ज का है, और जो आपको यहाँ पे बीज दिखता है, जो आपको सीड्स दिखाई देता है तरबूज में, ये जो है आपका इलेक्ट्रॉन की तरह होता है। किसकी तरह? इलेक्ट्रॉन, मतलब ये आपका इलेक्ट्रॉन है, बीच जो वाला पार्ट हो गया वो इलेक्ट्रॉन है और रेड वाला पोर्शन आपका क्या है? प्रोटॉन या पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है। इसे प्लम पुडिंग मॉडल भी कहा जाता है। प्लम पुडिंग मॉडल जैसे आप कोई भी केक में जो आप देखते हैं कि ड्राई फ्रूट्स केक अगर आपका है तो वो हो गया पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल, और उस पर जो चेरी हो गया या ड्राई फ्रूट्स हो गया, जो हो गया ड्राई फ्रूट्स, वो आपका पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन की तरह काम करेगा, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल की तरह काम करेगा। तो देखिए इनका एटॉमिक मॉडल में क्या कहा गया था, ध्यान से सुनिएगा। According to this model an atom is spherical. इस मॉडल के मुताबिक एटम क्या सा होता है? गोला होता है, और इसका रेडियस लगभग होता है दस का पावर माइनस दस मीटर, दस का पावर माइनस दस मीटर एटम का रेडियस होता है। थॉमसन ने इसे अप्रोक्सीमेट रेडियस बताया था, ठीक है। ऑफ पॉजिटिव चार्ज, ये जो एटम है ये पॉजिटिव चार्ज का गोला है। इलेक्ट्रॉन्स are distributed, जिसमें इलेक्ट्रॉन चारों तरफ फैला होता है, है ना। एटम पॉजिटिव चार्ज का गोला है, इसमें इलेक्ट्रॉन फैला हुआ होता है, ठीक है। The mass of atom is uniformly distributed over the atom. Electron जो ये एटम का जो मास होता है वो चारों तरफ एक जैसा फैला होता है, इन्हें कि कहीं एक जगह मास ज्यादा एक जगह मास कम है, नहीं, चारों तरफ एटम का जो मास है एक जैसा फैला होता है। Mass of atom is uniformly distributed over the atom. उसके बाद this model is explained overall neutrality of atom. इस मॉडल से एटम का उदासीनता, न्यूट्रलिटी को भी एक्सप्लेन किया गया था। एटम न्यूट्रल क्यों होता है, जरा देखिए, एटम के अंदर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल भी है और नेगेटिव चार्ज पार्टिकल भी है, दोनों है, इसलिए एटम क्या होता है आपका? न्यूट्रल। तो एटम का न्यूट्रलिटी भी थॉमसन ने मॉडल ने एक्सप्लेन कर दिया था कि एटम न्यूट्रल क्यों होता है, थॉमसन ने बता दिया, ठीक है। चलिए, it is also called plum pudding model और वाटरमेलन मॉडल, वाटरमेलन मॉडल या प्लम पुडिंग मॉडल भी कहा जाता है। जैसे ये फिगर आप देख, तो चलिए अब हम लोग थॉमसन्स एटॉमिक मॉडल का लिमिटेशंस देखते हैं कि इस इस लॉ के क्या क्या लिमिटेशंस हैं, है ना। लॉ तो आप लोगों ने देख लिया, लिमिटेशंस क्या क्या है वो देखिएगा ध्यान से, है ना। सबसे फर्स्ट लिमिटेशन क्या है, Thomson's atomic model could not explain how the positive charge body holds on the electron situated inside the atom. देखिए थॉमसन्स एटॉमिक मॉडल में आपको ये पता है कि पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल यानी कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन एक साथ रहता है, लेकिन ये एटॉमिक मॉडल ये एक्सप्लेन नहीं करता है कि कैसे एक पॉजिटिव चार्ज जो प्रोटॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन को अंदर में होल्ड करके रखता है, है ना। क्या इनके बीच में पावर है या क्या इनके बीच में अट्रैक्शन है जो इनको आपस में होल्ड करके रखता है, ये चीज थॉमसन ने एक्सप्लेन नहीं किया। एक पॉजिटिव नेगेटिव अगर साथ रहता है तो उनको कोई ना कोई एक अट्रैक्शन पावर होल्ड करके रखता है, ये कैसे अट्रैक्ट करके होल्ड करके रखता है, ये चीज थॉमसन ने एक्सप्लेन नहीं किया। दूसरा एक्सप्लेनेशन क्या है, दूसरा लिमिटेशन क्या है, it also fails to explain the stability of an atom possesses. Atom के स्टेबिलिटी के बारे में, स्थायित्व के बारे में, एटम कैसे स्थायी है, स्टेबल है, इस चीज को भी थॉमसन ने एक्सप्लेन नहीं किया। एटम के स्टेबिलिटी के बारे में भी इनका कोई जानकारी नहीं था। तीसरा, The concept of nucleus was not present in this theory, है ना। हम लोग जानते हैं कि एटम के अंदर भी एक पार्ट होता है, है ना, जिसे न्यूक्लियस कहा जाता है, लेकिन न्यूक्लियस का नामो निशान थॉमसन एटॉमिक मॉडल में नहीं था। ऑब्वियसली न्यूक्लियस का खोज इन्होंने किया ही नहीं था, न्यूक्लियस का खोज रदरफोर्ड ने किया था, जो आप देखेंगे इसके बाद आएगा। तो ये लिमिटेशंस हुआ आपका थॉमसन एटॉमिक मॉडल का, ठीक है। चलिए अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट एटॉमिक मॉडल की तरफ, जिसका नाम है Rutherford nuclear model of atom. इनका एटॉमिक मॉडल को न्यूक्लियर एटॉमिक मॉडल इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके एटॉमिक मॉडल में न्यूक्लियस के बारे में बताया गया था, अर्थात न्यूक्लियस का खोजकर्ता भी रदरफोर्ड को ही कहा जाता है। चलिए, तो एक बात और जान लीजिए, रदरफोर्ड ने जो न्यूक्लियर मॉडल दिया था इसके लिए उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसका नाम है alpha particle scattering experiment. Alpha particle scattering experiment नाम है। इस एक्सपेरिमेंट को करके एटम का मॉडल दिया था रदरफोर्ड ने। तो पहले मॉडल बताने से पहले, है ना, हम लोग पढ़ेंगे रदरफोर्ड का वो एक्सपेरिमेंट जो एक्सपेरिमेंट करके इन्होंने एटॉमिक मॉडल दिया था। देखिए, एक एक्सपेरिमेंट का डायग्राम यहां आपको दिख रहा होगा। यहां पर आपको एक दिखा हुआ है रेडियो एक्टिव सोर्स, एक ऐसा एलिमेंट लिया जिसको रेडियो एक्टिव एलिमेंट कहा जाता है। अब ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट आप ट्वेल्व में फिजिक्स में पढ़िएगा। रेडियो एक्टिव एलिमेंट ऐसे एलिमेंट को कहते हैं जिससे कुछ रेडिएशंस बाहर निकलते हैं। जैसे यहां पर जो रेडियो एक्टिव एलिमेंट यूज किया गया था वो था आपका पोलोनियम नाम का मेटल है, है ना, वो एक तरह का पोलोनियम, ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, है ना, और इससे एक रे निकलता है, किरण निकलता है। इसके बारे में आप ट्वेल्व का फिजिक्स में पढ़िएगा, इसलिए टेंशन नहीं लेना है। इस रे को हम लोग बोलते हैं अल्फा रे। अल्फा का सिंबल ये होता है। इस इस एलिमेंट से कुछ रे निकलता है, इसका नाम क्या है, अल्फा रे। इस अल्फा रे को एक एक गोल्ड के फॉइल यानी कि सोने के पन्नी से, है ना, अल्फा रे को प्रवाहित किया था। मतलब ये आपका मान लीजिए गोल्ड का फॉइल है, इस पे अल्फा रे जाकर के टकरा रहा है, है ना। और इस साइड में लिया गया था जिंक सल्फाइड का स्क्रीन, वही स्क्रीन जो मैंने आपको कैथोड रे एक्सपेरिमेंट में बताया था, वही स्क्रीन लिया गया ताकि अगर ये रे इससे पास करे तो वो रे का क्या होगा, वो ऑब्जर्व करने के लिए एक स्क्रीन लगाया गया, जिंक सल्फाइड का स्क्रीन था। अब देखिए, ये जब उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया तो उन्होंने क्या क्या ऑब्जर्वेशन किया, क्या क्या ऑब्जर्व किया इस एक्सपेरिमेंट में, वो देखिए। जब ये गोल्ड के फॉइल से अल्फा रे को पास किया गया, है ना, तो ज्यादातर अल्फा रे इस गोल्ड के फॉइल से सीधे निकल गया, मतलब उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आया। ऐसा लगभग निन्यानवे परसेंट रे में हुआ था। निन्यानवे परसेंट रे अल्फा रे को, को क्रॉस करके निकल गया, उसको उसको लगा ही नहीं कि उसके रास्ते में कोई रुकावट भी आया था। निन्यानवे परसेंट सोच लीजिए आप, है ना। मात्र एक परसेंट ऐसा रे था जिसमें थोड़ा सा डेविएशन आया। डेविएशन का मतलब विचलन, जैसे चलते चलते हम अपना जैसे चलते चलते अपना रास्ता बदल दें, है ना, चेंज कर दें, रास्ते से भटक जाएं, तो इसको डेविएशन कहा जाता है। ये लगभग एक परसेंट रेडिएशन में हुआ। निन्यानवे परसेंट तो बिना डेविएशन का निकल गया, एक परसेंट में छोटा सा डेविएशन हुआ। और बहुत रेयर, बहुत रेयर, लगभग बीस हजार में कोई एक में बड़ा डेविएशन हुआ। बड़ा डेविएशन मतलब ये वाला, मतलब गया और रास्ता में बदल गया, रास्ता भटक गया, मतलब बड़ा डेविएशन, बहुत बड़ा विचलन। या तो ऐसे भी कह सकते हैं आप गए और सीधे उसी रास्ता से निकल गए, ऐसा एक मतलब कहा जाता है बीस हजार में से लगभग एक रेडिएशन में अल्फा रे में ऐसा हुआ था जब सोने के पन्नी से टकराया था। तो अब ये था एक्सपेरिमेंट, ये था इनका प्रेक्षण। देखिए प्रेक्षण यहां लिखा हुआ है, most of the alpha ray pass through the gold foil without any deviation. ज्यादातर अल्फा रे गोल्ड फॉइल से टकराने के बाद डेविएशन उसमें हुआ ही नहीं। Some of the alpha ray pass through the pass with small deviation, बहुत कम में आपको स्मॉल डेविएशन नजर आया, इसमें जो गोल गोल घेरा गया है ये है ना। And very few alpha ray suffers large deviation, बहुत ही कम ऐसा अल्फा रे था जिसमें ज्यादा डेविएशन आया। डेविएशन का मतलब विचलन, ध्यान रखिएगा, मतलब रास्ते से भटक जाना, ठीक है। चलिए अब ये ये एक्सपेरिमेंट तो आप लोग समझ गए, लेकिन इस एक्सपेरिमेंट से क्या कंक्लूजन रदरफोर्ड ने निकाला वो देखिएगा, है ना। देखिए ये आपका गोल्ड का फॉइल है, तो ये गोल्ड का फॉइल गोल्ड के एटम से मिलकर बना होगा। मान लेते हैं ये जो स्मॉल सा डॉट है वो एटम है गोल्ड का, और वो ये एटम को यहां पर बड़ा करके दिखाया है। देखिए ज्यादातर, अब इसका कंक्लूजन क्या था, देखिए मैंने पहला क्या बात बोला कि ज्यादातर अल्फा रे गोल्ड फॉइल से सीधा निकल जाता है। ये आपको जो सीधा निकल जाता है वो ये है, देखिए यहां आपको जो दिख रहा होगा ये सब मैंने जो चार को ड्रॉ किया ये सीधा निकलने वाला है। ये क्या साबित करता है, देखिए अगर आप किसी अंधेरे रूम में अगर आप चल रहे हैं और चलते चलते आप लगातार चलते जा रहे हैं, आपके रास्ता में कोई रुकावट नहीं आ रहा है, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि रूम खाली है, ठीक है। तो चूंकि ज्यादातर अल्फा रे एटम को सीधे क्रॉस कर गया, उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आया, इसका मतलब एटम का ज्यादातर भाग खाली होता है। एटम का ज्यादातर भाग क्या है? खाली, तभी तो उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं आया, ठीक है। दूसरी बात, अगर आप देख रहे हैं कि निन्यानवे परसेंट तो ठीक है, लेकिन आप देख रहे हैं कि एक परसेंट में थोड़ा सा डेविएशन आया, मतलब अगर आप अंधेरे में चल रहे हैं और आपका रास्ता में थोड़ा सा रुकावट आ गया और आप रास्ता बदलने पर मजबूर हो गए, इसका मतलब रूम में कोई रुकावट है, कोई सब्सटेंस है, कोई ऐसा चीज रखा हुआ है जो आपको रास्ते बदलने पर मजबूर कर रहा है, इसीलिए आपको स्मॉल डेविएशन आया। या तो अगर ऐसा भी है कि आप, आप मैंने क्या कहा, बीस हजार में से कोई एक ऐसा भी होता है जिसमें बड़ा डेविएशन आता है, इसका मतलब वो रुकावट बड़ा है, है ना, सॉरी बहुत छोटा है, क्योंकि बहुत छोटा है तभी तो आपको बीस हजार अल्फा रे गया, तब एक में आपका बहुत बड़ा डेविएशन आया, ठीक है। तो ये कंक्लूजन निकाला। देखिए ये जो आपको दिख रहा है ज्यादातर अल्फा रे बिना डेविएशन का निकल गया वो ये है, थोड़ा सा डेविएशन जो हुआ था ये वाला जो आपको दिख रहा है वो यहां है। देखिए जरूर इसके रास्ते में कोई रुकावट आया होगा जो इसको रास्ता बदलने पर मजबूर किया होगा, और ये रुकावट बहुत छोटा होगा, तभी ऐसा भी कुछ हुआ होगा कि कोई रे, रे जो है सीधे इस रुकावट पर टकराया होगा, तभी तो बड़ा डेविएशन देखने को मिल रहा है, है ना। ज्यादातर अल्फा रे बिना डेविएशन का निकला, किसका मतलब एटम का ज्यादातर भाग खाली है, और बहुत कम में डेविएशन आया, इसका मतलब कोई रुकावट है लेकिन वो बहुत छोटा है, इसीलिए उसके रास्ते में अल्फा रे के रास्ते में रुकावट आ गया। देखिए मैं पढ़ देता हूं क्या लिखा हुआ है, most of the space in atom are vacant, atom का अधिकांश भाग खाली होता है, ऐसा रदरफोर्ड ने कहा। दूसरा, An atom consist of a very small positively charged space which is called nucleus. एक एटम के अंदर एक धनावेशित स्थान होता है, है ना, उसे ही कहा जाता है न्यूक्लियस, लेकिन बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। ये कंक्लूजन निकाला। अब इन कंक्लूजन के आधार पर रदरफोर्ड ने एटॉमिक मॉडल जो दिया, वो एटॉमिक मॉडल वो ये था, और एटॉमिक मॉडल के मुख्य मुख्य बिंदु क्या हैं और लिमिटेशंस क्या हैं वो आप देख लीजिए। ये लास्ट स्लाइड है आपका, खत्म हो जाएगा वीडियो। देखिए इनका एटॉमिक मॉडल का क्या खास बात है, देखिए ये एटॉमिक मॉडल है इनका। इसमें आपको जो बीच में स्थान दिख रहा है, ये वाला जो स्थान है बीच में आपका, ये जो बीच में आपको स्थान दिख रहा है, ये वाला स्थान, यही स्थान को हम लोग न्यूक्लियस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियस बोलते हैं। ये वाला बीच वाला स्थान को हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियस, ठीक है। ये वाला स्थान को हम लोग न्यूक्लियस बोलते हैं, ठीक। अब इस न्यूक्लियस के अंदर कौन कौन से कण होते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। कौन कौन? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं। हम लोग ऐसे भी डायग्राम बनाते हैं एटम का, है ना, तो अंदर में कौन से कण दिखाते हैं? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। और इलेक्ट्रॉन कहां होते हैं? यहां पर होते हैं। तो इनका एटॉमिक मॉडल का क्या क्या खास बात है वो देखिए। An atom consists of two parts, nucleus and extra nuclear portion. एक परमाणु के अंदर दो भाग होता है, एक एटम के अंदर दो स्थान होता है, एक न्यूक्लियस यानी कि नाभिक और दूसरा होता है एक्स्ट्रा न्यूक्लियर पोर्शन, मतलब नाभिक के अतिरिक्त का स्थान। जैसे ये आपका न्यूक्लियस था और ये अतिरिक्त वाला स्थान है ये वाला। एक एटम के अंदर दो स्थान होता है। दूसरा बात, Nucleus is tiny, heavy and positively charge. तीन बात लिखा हुआ है, tiny, heavy and positively charge. Tiny मतलब बहुत ही छोटा, हैवी मतलब भारी और धनावेशित होता है, है ना। न्यूक्लियस भारी होता है, छोटा होता है, धनावेशित होता है। ऐसा भी कहा जाता है कि एटम का सारा मास, सारा द्रव्यमान चारों तरफ एक जैसा फैला हुआ नहीं है, जैसा थॉम्सन ने कहा था। इनके मुताबिक एटम का सारा मास न्यूक्लियस के अंदर ही होता है, है ना, क्योंकि बाहर से एटम पूरी तरह से खोखला होता है, एटम का सारा मास न्यूक्लियस के ही अंदर होता है, ठीक है। Its radius is about ten to the power minus fifteen metre. Atom का जो रेडियस होता है वो लगभग दस का पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है। याद होगा आपको, एटम का रेडियस था दस का पावर माइनस दस मीटर और न्यूक्लियस का जो रेडियस होता है वो होता है दस का पावर माइनस पंद्रह मीटर। ऑब्वियसली न्यूक्लियस एटम से बहुत छोटा होगा। एटम का रेडियस था माइनस दस और न्यूक्लियस का रेडियस है दस का पावर माइनस पंद्रह मीटर, ये न्यूक्लियस का रेडियस हुआ, ठीक है। The positive charge on nucleus is due to proton. Nucleus के अंदर जो पॉजिटिव चार्ज है वो किसकी वजह से है? प्रोटॉन की वजह से है, है ना, क्योंकि इसके अंदर वो प्रोटॉन पाया जाता है जिसको धनावेशित बनाता है, ठीक है। In extra nuclear portion electron are present. Electron आपको कहां प्रेजेंट है? न्यूक्लियस के अलावा जो बाकी स्थान है वहां आपका इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ठीक है। Number of proton is equal to number of electron, so atoms are neutral, है ना। एक एटम के अंदर जितना इलेक्ट्रॉन होता है उतना ही प्रोटॉन होता है, ये बात तो थॉम्सन ने भी कहा था, इसलिए एटम न्यूट्रल होता है। ये बात थॉम्सन ने भी कहा था कि न्यूट्रल एटम का होता है, यानी कि एटम पर कोई चार्ज नहीं होता है क्योंकि प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होती है। Next point, electrons revolve around the nucleus in a circular path which is called orbit. Electron जो है यहाँ स्थिर नहीं रहेगा, ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों तरफ लगातार चक्कर लगाता है। देखिए ये चक्कर लगाने वाला रास्ता है, ये ऐसे लगा है या ऐसे लगा है या ऐसे लगा है। ये आपका जो पिंक कलर का जो बॉल दिख रहा है वो आपका क्या है, इलेक्ट्रॉन है ना। और एक सर्कुलर पाथ, एक वृत्ताकार रास्ते पर चक्कर लगाता है, उस वृत्ताकार रास्ते को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑर्बिट। हिंदी में इसे कक्ष कहा जाता है। इसमें इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है, ये चक्कर लगाएगा एक रास्ते में जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑर्बिट। ये इनका एटॉमिक मॉडल का मुख्य बात था, ठीक है। अब आता है इनके एटॉमिक मॉडल का मुख्य बात तो आप लोगों ने देख लिया, लेकिन इनका एटॉमिक मॉडल में क्या क्या लिमिटेशंस था वो देखिए, है ना, क्योंकि इनके लिमिटेशंस को दूर किया था नील बोर के साइंटिस्ट ने, है ना। लेकिन नील का नील बोर का यानी कि बोर का परमाणु मॉडल मैं आपको अभी नहीं बताऊंगा क्योंकि आप बोर हो जाइएगा, है ना, इसलिए सीधे इसका लिमिटेशंस मैं बता रहा हूं क्या लिमिटेशंस है। बस वीडियो को यहीं पर स्टॉप करेंगे। लिमिटेशंस क्या है सुनिएगा। इनके एटॉमिक मॉडल के मुताबिक एटम के चारों, न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन लगातार चक्कर लगाएगा, ठीक है। लेकिन एक बात बताइए, इलेक्ट्रॉन जब लगातार चक्कर लगाएगा तो इसका एनर्जी कम होगा कि नहीं होगा? मान लीजिए इसका एनर्जी कम होगा तो कम होते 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 ये अपना ऑर्बिट का रेडियस को कम करता जाएगा। ऑर्बिट का रेडियस को कम करते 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 ये न्यूक्लियस के पास जाके टकरा जाएगा, जैसे आपको यहाँ दिख रहा है, है ना। इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, लगा रहा है, लगा रहा है, लगा लगाते लगाते इसका एनर्जी जब कम हुआ तो ये कहां पर जाकर के टकरा जाएगा, बोलिए, न्यूक्लियस से। और जब ये इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास जाके टकरा जाएगा तो इसका अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा, है ना, एटम पूरी तरह से अनस्टेबल हो जाएगा। इसका मतलब एटम का स्थायित्व को इन्होंने भी एक्सप्लेन नहीं किया, जो थॉमसन भी नहीं कर पाए, वो रदरफोर्ड भी नहीं कर पाए। देखिए, this theory could not explain stability of atom. Atom स्थायी क्यों है ये बात एक्सप्लेन नहीं कर पाए, है ना, क्योंकि अगर एनर्जी कम हो जाता है इसका तो ये न्यूक्लियस से मिल जाना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है, ऐसा होता नहीं है, एटम स्टेबल है, लेकिन इनके मुताबिक इलेक्ट्रॉन को न्यूक्लियस से मिल जाना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एटम स्टेबल है, इसका मतलब ये इनका खामी है, ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए एटम स्टेबल क्यों है, क्योंकि अगर एक्सप्लेन कर देते तो इस बात को साबित कर देते, ठीक है। चलिए दूसरी बात, this theory could not explain distribution of electron. देखिए ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, कैसे फैला होता है, ये चीज नहीं बताया उन्होंने। हम लोग जानते हैं जब हम लोग एटॉमिक मॉडल आप बनाते हैं, आप बनाते भी होंगे, क्लास नाइन में भी किए होंगे, तो आप ऐसे बनाते हैं कि नहीं, पहले ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन, ऐसे आप करके बनाते होंगे आप, है ना। तो ये आपको इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन पता है, लेकिन रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल में ये डिस्ट्रीब्यूशन नहीं मालूम था, नहीं बताया गया था, ठीक है। तो ये हो गया आपका इसका लिमिटेशन नंबर टू, ठीक है। अब इन सारे लिमिटेशंस को दूर करेगा हमारा बोर एटॉमिक थ्योरी, लेकिन वो आपको इस चैप्टर में बहुत आगे मिलेगा, ठीक है। तो ये लेक्चर आपका यहीं तक हुआ, है ना। इस लेक्चर में मैंने आपको एटम का मॉडल, एटम का मॉडल नहीं, एटम का थ्योरी शुरुआत में बताया, फिर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन तीनों का डिस्कवरी कैसे हुआ ये बताया, तीनों का फीचर्स मैंने आपको बताया इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन का। फिर आपको मैंने थॉमसन का एटॉमिक थ्योरी बताया, फिर मैंने आपको रदरफोर्ड का भी एटॉमिक थ्योरी बताया।
इस पूरे लेक्चर में मैंने आपको इतना बताया। अब इससे रिलेटेड जो आपके क्वेश्चंस होंगे वो मैं आपको असाइनमेंट का एक वीडियो बनाऊंगा, डी पी पी वन करके एक वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं इन सभी से जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो ये वीडियो यहीं तक रहा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है, ठीक है। और जितना हो सके शेयर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा तक ये स्टूडेंट्स तक ये वीडियो जाए और उनको बेनिफिट हो, ठीक है। तो आज का लेक्चर यहीं तक, ठीक है। इसके बाद देखिए आपका स्लाइड जो है, thank you.